शान्ति शान्ति शान्तिः। जलेऽस्मिन् सन्निधिं कुरु।
राम राम, मैं पंडित एस के मिश्र। अगर आप सपने में जानवर देखते हैं तो उसका क्या अर्थ होगा, उसका क्या फलादेश होगा, video को पूरा देखने का प्रयास करें। किसी प्रकार का कोई भी जानवर अगर आपके सपने में आता है तो उसका अर्थ क्या होगा, हम यह बताने जा रहे हैं। अगर आप सपने में कुत्ता, डॉग देखते हैं तो उसका अर्थ क्या होता है। यदि आप सपने में यह देखते हैं कि कोई कुत्ता रो रहा है या कोई कुत्तों का झुंड रो रहा है तो यह सपना बुरा माना जाता है, यह अशुभदायक सपना होता है। और यदि आप सपने में यह देखते हैं कि कोई कुत्ता अलग है, एक सिंगल डॉग आप देख रहे हैं जो चल रहा हो या बैठा हो, कुछ भी करता हो, अगर सिंगल डॉग है तो इसका मतलब यह होता है कि आप किसी अपने मित्र से, किसी करीबी से, किसी निकट संबंधी से, अपने प्रियजन से मिलने वाले हैं। अगर आप सपने में बिल्ली देखते हैं तो सपने में बिल्ली का देखना अच्छा नहीं माना जाता है। इसका मतलब यह होता है कि निकट भविष्य में आपके अपनों से लड़ाई होने की संभावना है, गृह क्लेश का सामना करना पड़ेगा, किसी मित्र से लड़ाई हो सकती है या अपने घर में किसी सदस्य से लड़ाई होने की संभावना होती है। अगर आप सपने में शेर देखते हैं, लायन देखते हैं, तो सपने में शेर का देखा जाना प्रायः शुभदायक होता है। अगर शेर सिंगल हो या झुंड में हो तो भी किसी भी प्रकार से अगर सपने में आपके शेर दिखाई देता है तो जो भी आपके पुराने कार्य हैं जो रुके हुए हैं उनमें सफलता मिलने की संभावना है। अगर आपका कोर्ट कचहरी मर मुकदमा अगर चल रहा है तो उसमें जीत की संभावना होती है। अगर आप सपने में बछड़ा देखते हैं, जो गाय का बछड़ा होता है उसको आप सपने में देखते हैं तो प्रायः यह शुभ संकेत होता है। इसका मतलब यह होता है कि आप आत्मनिर्भर होने वाले हैं और आपके हर कार्यों में आपको सफलता मिलने वाली है और भविष्य में आपको धन की प्राप्ति होने वाली है, प्रचुर मात्रा में धन की प्राप्ति होने वाली है। अगर आपके कार्य रुके हुए हैं धन के कारण तो भविष्य में वो सारे कार्य आपके होने वाले हैं, क्योंकि आपको प्रचुर मात्रा में धन दिलाएगा अगर आप सपने में किसी बछड़े को देखते हैं तो। अगर आप सपने में ऊंट देखते हैं तो सपने में ऊंट का दिखाई देना अच्छा नहीं माना जाता है।
ऊंट किसी भी रूप में दिखाई दे, अगर आप यह देखते हैं कि सपने में कि ऊंट चल रहा है, चलते हुए ऊंट का मतलब कोई शारीरिक समस्या उत्पन्न हो सकती है निकट भविष्य में, अतः आपको सावधान होने की आवश्यकता है, अपने स्वास्थ्य पर ध्यान देने की आवश्यकता है। और यदि आप यह देखते हैं कि सपने में ऊंट कहीं खड़ा है, सपने में ऊंट का खड़ा होना यह बताता है कि निकट भविष्य में कोई विपत्ति आपके सामने आने वाली है। सपने में गाय देखना, अगर आप सपने में गाय देखते हैं तो हर हाल में यह सपना अच्छा माना जाता है। अगर आप सपने में सफेद गाय देखते हैं तो भविष्य में अगर आपका व्यापार चांदी से जुड़ा हुआ है, शक्कर से जुड़ा हुआ है या सफेद चीजों से अगर जुड़ा हुआ है तो उसमें लाभ मिलने की संभावना कई गुना बढ़ जाती है। अगर आप सपने में चितकबरी गाय देखते हैं तो इसका मतलब अगर आपका काम ब्याज से जुड़ा हुआ है तो इस तरह के बिजनेस में, इस तरह के व्यापार में इसमें आपको सफलता मिलने की पूरी संभावना होती है। अगर आपने सपने में यह देखा है कि कोई गाय दूध दे रही है, तो इसका मतलब आपके संपत्ति में, आपके व्यापार में बहुत लाभ मिलेगा। अगर आपने सपने में मछली देखा है तो सपने में मछली देखा जाना अत्यधिक शुभप्रद माना जाता है। मछली को लक्ष्मी का रूप माना जाता है। निकट भविष्य में आपको अनेकों मार्ग से बहुत ही प्रचुर मात्रा में धन मिलने की संभावना बढ़ जाती है अगर आपने सपने में मछली देखा है तो। अगर आपने सपने में नेवला देखा है तो इसका मतलब यह होता है कि जो आपका नजदीकी शत्रु होता है, जिससे आपको भय है, उससे आपको जल्द ही मुक्ति मिलने वाली है। अगर आप सपने में लोमड़ी देखते हैं तो इसका मतलब यह होता है कि कोई आपका बहुत ही करीबी मित्र आपको धोखा देने वाला होता है। लोमड़ी का सपने में देखा जाना शुभ नहीं माना जाता है। अपने लोगों से दुराव की स्थितियां पैदा हो जाती हैं, विश्वासघात की स्थितियां पैदा हो जाती है, अतः आपको यहां सावधान रहने की आवश्यकता है। सपने में सुअर का देखना, अगर आप सपने में सुअर को देखते हैं, चाहे किसी रूप में देखते हो, तो यह सपना अशुभकारी माना जाता है। अतिशीघ्र आपको शारीरिक परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है सपने में सुअर का देखा जाना। अगर आप सपने में घोड़े देखते हैं, सपने में घोड़ा देखा जाना कुछ मायने में बहुत अच्छा है और कुछ मायने में बहुत खराब है। अगर आप यह देखते हैं कि घोड़े पर आप चढ़ रहे हैं या कोई व्यक्ति घोड़े की सवारी कर रहा है, चढ़ रहा है, इसका मतलब यह होता है कि आपके निकट भविष्य में आपके व्यापार में उन्नति होने वाली है, तरक्की होने वाली है। अगर आप छात्र हैं तो आपको अच्छे नंबर से पास होने की संभावना बढ़ जाती है। अगर आप नौकरी करने वाले हैं तो प्रमोशन होगा। बिजनेस या व्यापार करने वाले हैं तो इसमें आपको लाभ मिलेगा। और यदि यही सपना आप ऐसे देखते हैं कि किसी घोड़े पर से आप नीचे गिर रहे हैं, तो घोड़े पर से नीचे गिरने का मतलब अशुभ माना जाता है। आपका जो भी पद है उससे आप नीचे गिरने या बिजनेस व्यापार में हानि मिलने की संभावना को दर्शाता है। मैंने अब भली भांति समझाने का प्रयास किया, फिर भी अगर आपके मन में कोई संशय और दुविधा हो तो निराश होने की आवश्यकता नहीं है। हमारे भारतीय विद्याओं में, भारतीय साधनाओं में इतनी क्षमता है, इतनी दिव्यता है, इतनी भव्यता है कि वह विश्व की समस्त समस्याओं का समाधान पल भर में, क्षण भर में दूर कर सकते हैं। और आप सभी हमारे माध्यम से अपने घर बैठे अपने सभी प्रकार की आर्थिक समस्या, मानसिक समस्या और शारीरिक समस्याओं का समाधान प्राप्त कर सकते हैं। धन्यवाद। राम राम।